Hello friends, I am Reena और मैं आज आपको रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का हमारा जो सेकंड चैप्टर है, हमारा जो इसका जो सेकंड चैप्टर है, वो सेकंड चैप्टर का नाम है database management system in the organisation. इसके अंतर्गत मैं आज आपको डेटाबेस का इंट्रोडक्शन बताऊंगी। तो आइए शुरू करते हैं। हमारा टॉपिक है डाटाबेस का परिचय, यानी कि इंट्रोडक्शन टू डेटाबेस। तो आइए शुरू करते हैं। एक बार जब ऑपरेशनल डाटा का पता चल जाए, उसके बाद यह जानना आवश्यक है कि इसे ऑर्गेनाइजेशन के लिए किस प्रकार से अच्छे स्टोर किया जाता है या किस प्रकार इसे अच्छी तरह से स्टोर किया जाए। ऑपरेशनल डाटा को हैंडल करने का तरीका ही डाटाबेस की ओर ले जाया जाता है। डाटा को हैंडल करना और कुछ नहीं बल्कि डाटा को कलेक्ट करना, बदलना तथा आवश्यकता अनुसार निकालना या प्राप्त करना है। डाटाबेस एक स्टोरेज है जो कि अधिक मात्रा में डाटा को स्टोर करता है। इससे आवश्यकता पड़ने पर सूचना प्रोड्यूस की जाती है। साधारणतः एक डाटाबेस का जो डाटा को स्टोर करने का स्थान है, वो डाटाबेस को फिजिकल रूप में सेकेंडरी स्टोरेज या फिर डिस्क में रखा जाता है। इसे सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस या फिर डिस्क में रखा जाता है, इसलिए डाटाबेस में स्टोर किया गया डाटा स्थायी हो जाता है, जिससे इसका यूज़ बाद में किया जा सके। डाटा की क्वालिटी तथा इसके ऑर्गेनाइजेशन के साइज़ पर निर्भर करती है। डाटाबेस से संबंधित फंक्शनैलिटी निम्नलिखित है, जो मैं आपको अभी बताऊंगी। तो डाटाबेस से संबंधित फंक्शनैलिटी जो निम्नलिखित वो इस प्रकार है कि डाटाबेस का क्रिएशनल, डाटाबेस में डाटा जोड़ना, डाटा को अपडेट करना, साथ ही डाटाबेस से डाटा को प्रभावी तरीके से रिट्वीट करना, डाटाबेस में रखे गए डाटा को सुरक्षित करना एवं डाटाबेस से डाटा को हटाना। तो डाटाबेस का क्रिएशनल प्लानिंग से शुरू होता है। जब डाटा को स्टोर करने की प्लानिंग बनाई जाती है तो एक मॉडल बनाया जाता है और इसी मॉडल के आधार पर डाटाबेस बनाया जाता है। इसे फिजिकल रूप से बनाना डाटाबेस का क्रिएशनल कहलाता है। बनाए गए डाटाबेस में सिर्फ स्ट्रक्चर या फ्रेमवर्क होता है। अब इसमें डाटा रखा जा सकता है। एक बार डाटाबेस बन जाने के बाद अगला कार्य इसमें डाटा जोड़ना होता है। यह कार्य इंसर्शनल ऑपरेशन द्वारा किया जाता है, इसलिए इसे डाटा को इंसर्शनल कहते हैं। एक बार स्टोर किया गया डाटा ऑर्गेनाइजेशन की एक्टिविटीज़ के बेसिक जो फैक्ट्स भी हो सकते हैं। कुछ डाटा इस डाटा में से निकाला जा सकता है, कुछ डाटा आवश्यकता अनुसार चेंज भी किया जा सकता है। ये सभी वर्क डाटा को अपडेट करने से रिलेटेड होते हैं। डाटाबेस में डाटा स्टोर करने के बाद अगला जो वर्क होता है इसे रिट्रीव करना होता है। डाटा को इंफॉर्मेशन प्रोड्यूस करने के लिए रिट्रीव किया जाता है।
डाटा के रिट्रीवल इस प्रकार होनी चाहिए कि जिससे इसमें कम से कम समय लगे या फिर इसे डाटाबेस से डाटा निकालने का जो प्रोसेस होता है retrieval of data in functionality इसे कहा जाता है। डाटाबेस में स्टोर किए गए डाटा को ऑर्गेनाइजेशन के जो कई व्यक्ति का प्रयोग, कई व्यक्ति इसका प्रयोग करते हैं, इसलिए डाटा की जो ऑथेंटिसिटी जो घट जाती है, घट जाती है या फिर घट सकती है ज़्यादा व्यक्ति अगर इसका उपयोग करते हैं तो। तो डाटाबेस को सिर्फ सही यूज़र द्वारा ही प्रयोग में लाने की अनुमति होनी चाहिए, इसलिए सिक्योरिटी की जो तकनीकों का होना भी आवश्यक होता है। यह सुविधा डाटाबेस में डाटा की सिक्योरिटी या फिर सिक्योरिटी ऑफ डाटा फंक्शनलिटी कहलाती है। जब डाटा काफ़ी पुराना हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा पुराना हो जाता है तथा ऑर्गेनाइजेशन के काम के काम नहीं रहता, तो इसे डाटाबेस से हटा देना चाहिए, क्योंकि इस प्रोसेस को डाटा डिलीट करना या फिर डिलीशन ऑफ डाटा फंक्शनलिटी भी कहते हैं, क्योंकि इसे डिलीट करने के बाद जो आपका जो डाटा का जो प्रोसेस है वो बहुत अच्छा चलता है। डाटाबेस की इन फंक्शनलिटी को ही सही प्रोग्रामों द्वारा ही किया जा सकता है। ऐसे प्रोग्रामों को सेट डीबीएमएस यानी कि डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम कहते हैं। अब हमारा जो अगला टॉपिक है वो हम पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो आप मेरे वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और मेरे चैनल के बेल आइकन पर क्लिक करिए ताकि मैं जो नए नए वीडियोस अपलोड करते रहूँ वो आपको समय समय पर मिलती रहे।